22 जुलाई से भगवान भोले शंकर का प्रिय मास सावन प्रारंभ होने जा रहा है। सभी शिव भक्तों के लिए हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी सावन की विशेष तिथियों पर हमारी संस्थान में शिव रुद्राभिषेक का आयोजन किया जा रहा है। शिव जी की कृपा प्राप्त करने के लिए आज ही इस पूजा से जुड़े। हर हर महादेव।
ओम नमः शिवाय। भगवान शिव ने क्यों धारण किया नटराज का रूप? अपने तांडव से सृष्टि का संहार करने वाले शिव शंकर को नटराज भी कहा जाता है, क्योंकि नृत्य कला में वे पारंगत देव है और उन्होंने ही सृष्टि में नृत्य का प्रादुर्भाव किया। वानप्रस्थ के दौरान तपस्वी साधु को अपने तप पर घमंड हो गया था। इसके कारण सभी मनुष्यों को उन्होंने तुच्छ प्राणी समझ लिया और तपस्वी के ऐसे व्यवहार को देख भगवान शिव ने उनके अहंकार को तोड़ने का निश्चय किया। भगवान शिव उनके आश्रम में भिक्षुक का रूप धारण कर जा पहुंचे। वहां पर साधुओं को इस बात का घमंड था कि सभी संपूर्ण सृष्टि ऋषियों पर ही आधारित है। उन्होंने भगवान को भी कुछ नहीं समझा और भगवान शिव ने अपने तर्क से सभी साधुओं की बात को गलत साबित कर दिया। तब सभी साधुओं ने क्रोधित होकर भगवान शिव को दंडित करने की योजना बनाई। यह देख भगवान शिव ने अनोखा रूप नटराज का धारण कर लिया और नृत्य मुद्रा में आ गए और भगवान शिव के इस रूप को देखकर सभी साधु थोड़े से भयभीत हो गए। भगवान शिव ने नटराज का रूप धारण कर राक्षसों और सांपों को नृत्य से परास्त कर दिया और भगवान शिव के इस नटराज रूप से सभी तपस्वी और साधु प्रसन्न हो उनसे क्षमा याचना करने लगे और उसके बाद भगवान शिव के इस नटराज रूप की पूजा आराधना होने लगी। तो ये है भगवान शिव का नटराज रूप और इस नटराज रूप की नृत्य कला से संबंधित क्लासिकल डांसर्स सभी इस रूप की पूजा आराधना करते हैं। जब भी कोई नृत्य आयोजन होता है तब आपने देखा होगा कि सबसे पहले भगवान शिव के इस नटराज रूप की पूजा आराधना की जाती है, उनके आगे प्रणाम किया जाता है, उसके पश्चात आयोजन प्रारंभ होता है। नमस्कार, मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 11 अगस्त रविवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले आते हैं आज के पंचांग पर। तो श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि आज है, जो कि पूर्ण रात्रि रहने वाली है। चित्रा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि प्रातःकाल पांच बजकर उनपचास मिनट तक रहेगा। उसके बाद स्वाति नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज तुला राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। शुक्ल योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर चार बजकर तीस मिनट से छह बजे तक रहेगा। दिशा शूल आज पश्चिम दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो घी खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं आज के दैनिक राशिफल पर। आज रविवार का दिन है, अतः ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आपको कुछ विशेष उपाय आज मैं आपको बताऊंगी, तो वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने रहिए। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन जीवन साथी के साथ में अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे, जिससे आपका दाम्पत्य जीवन खुशियों से भरा रहेगा। आज के दिन आप अपने लव मेट के साथ में अच्छा समय व्यतीत कर उनकी शिकायतों को दूर करेंगे। अगर आप किसी को मनी मन चाहते हैं तो आज उसे प्रपोज भी कर पाएंगे। आज के दिन परिवार में मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा रखी जाएगी। मेष राशि के जातकों को रविवार के दिन उपवास रखना चाहिए। इसके अलावा इस दिन शाम को उपवास खोलने के बाद में नमक न खाएं। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आंखें बंद करके किसी पर भी भरोसा ना करें। आज के दिन स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के प्रति सतर्क रहें। अपनी खान पान का विशेष रूप से ध्यान रखें। आज के दिन किसी से भी न झगड़ें, न ही कोई तर्क कुतर्क करें, वरना बात बहुत अधिक बिगड़ सकती है। ननियाल से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। वृषभ राशि के जातकों को रविवार के दिन सूर्योदय से पहले उठकर स्नान कर लाल रंग के आसन पर बैठकर सूर्य चालीसा का पाठ करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन संतान से संबंधित शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। वहीं संतान के प्रति आप प्राउड फील करते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन परिवार के साथ अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। बच्चों के साथ चल रहे वाद विवाद खत्म हो जाएंगे। आज के दिन कलाकारों को मान सम्मान और प्रसिद्धि मिलेगी। मिथुन राशि के लोगों को अपने हाथों पर रविवार के दिन लाल, पीले या नारंगी रंग के धागे को बांधना चाहिए। ऐसा करने से शुभ फल की प्राप्ति होगी। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपकी आर्थिक समस्याओं को दूर करेगा। कुछ कार्य आपके द्रुत गति से संपन्न होंगे। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन आपको अपनी मां का पूरा सपोर्ट मिलेगा। कर्क राशि के लोगों को रविवार के दिन सूर्यास्त होने से पहले गरीब और जरूरतमंद लोगों को लाल और पीले रंग का कपड़ा दान करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं सिंह राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपकी इनर स्ट्रेंथ में वृद्धि होगी। कुछ काम आपके फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन आप कोई बड़े कार्य में बड़ी सफलता हासिल करेंगे। छोटे भाई बहनों के साथ अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। सिंह राशि के जातकों को प्रतिदिन प्रातःकाल सूर्योदय के समय सूर्य को अर्घ देना चाहिए और सूर्य स्त्रोत का पाठ करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा। कुछ विशेष कार्य आपका संपन्न होता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्य का भी विशेष लाभ आप प्राप्त करेंगे। आज के दिन भ्रमित न हो और आज के दिन अपने जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर बहस न करें। कन्या राशि के जातकों को रविवार के दिन गरीब और जरूरतमंद लोगों को पीला, लाल, नारंगी रंग का भोजन दान करना चाहिए। इससे आपकी दरिद्रता दूर होगी। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आपकी मानसिक शांति और स्थिरता बनी रहेगी। आपका आकर्षक व्यक्तित्व हर व्यक्ति को भाएगा। आज के दिन आप अपने परिवार के साथ अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। कहीं पिकनिक का प्लान आज के दिन बन सकता है। तुला राशि के जातकों को इस दिन सूर्योदय से पहले उठकर स्नान करने के बाद उगते हुए सूर्य के सामने बैठकर ओम सूर्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, ओम आदित्याय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा गोल्डन, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन खर्चों की स्थितियां बढ़ सकती है, इसलिए अपना बजट देखकर और निर्धारित करके चलें। आपके पारिवारिक सदस्यों का सहयोग मिलेगा। आज के दिन यात्राएं अधिक होगी। आज के दिन आप कोई भी कार्य ऐसा ना करें जिससे आपके पारिवारिक सदस्यों का मन आहत हो जाए। वृश्चिक राशि के जातकों को रविवार के दिन सूर्य स्त्रोत, सूर्य चालीसा का पाठ करना चाहिए। इसके अलावा वृश्चिक राशि वालों को तांबे का सूर्य अपने गले में धारण करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आकस्मिक धन लाभ की परिस्थितियां आपको देखने को मिलेगी। मित्रों का साथ मिलेगा। आज के दिन आपके जीवन में कोई रोमांटिक मोड़ आ सकता है।
आज के दिन आप कोई भी कार्य करेंगे तो उसमें दृढ़ता से आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। रविवार के दिन धनु राशि के जातकों को सूर्योदय से पहले उठकर लाल आसन पर बैठकर सूर्य चालीसा का पाठ करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा काला, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन कोई भी कार्य जल्दबाजी में न करें। अधिकारियों का सहयोग मिलेगा, कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। मकर राशि के जातकों को रविवार के दिन व्रत करना चाहिए। साथ ही रविवार के दिन पीले रंग का भोजन आपको करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यवर्धक रहेगा। आपके अधूरे पड़े हुए कार्य फटाफट से होंगे। आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा। आज आप किसी अजनबी की सहायता कर अपनी मानसिक शांति को बढ़ाएंगे। कुंभ राशि के जातकों को रविवार के दिन नारंगी रंग के वस्त्र धारण करने चाहिए। साथ ही प्रातःकाल सूर्य देव को अर्घ जरूर दें। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपको अपने शत्रुओं से बचकर रहना चाहिए। भावुकतावश अपनी गोपनीय बातों को किसी के साथ शेयर ना करें। नए कार्य की शुरुआत से बचें। जो रूटीन में काम चल रहे हैं उन्हीं को करने का प्रयास करें। मीन राशि वाले जातकों को रविवार के दिन अपनी कलाई पर तांबे का कड़ा धारण करना चाहिए। साथ ही घर के बुजुर्गों के साथ में अच्छा व्यवहार जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा आठ। तो ये है 11 अगस्त रविवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।